दोस्तो यूडाई ने आधार कार्ट में सबसे बड़ा अप्डेट किया है अब आप ओल्लाइन आधार कार्ट को डाउन्लोड नहीं कर सकते हैं जैसे मैं आपको वैपसाइट पर दिखा रहा हूं यह है आधार कार्ट की वैपसाइट जिस पर हम आधार का डाउन्लोड करते ह और इसका जो link है वो मैंने description में दे दिया है और comment box में भी दे दिया है पहले क्या होता था पहले हम enrollment number डालते थे full name, pin code और यह image का code और यहाँ पे एक mobile number का option होता था जिस पे OTP आता था और get one time password पे click करने के बाद उस पे एक OTP आता था उस OTP को यहाँ पे डालते थे और other card को download कर सकते थे पर अब क्या है अब आप enrollment number डालिए full name और pin code और यह image और get one time password पे click कर दीजिए और यह password सिर्फ उनी लोगों के पास आएगा जिनके other card में जिनका mobile number registered होगा अगर आपके other card में आपका mobile number registered नहीं है तो आप अपने other card को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं और जिन लोगों के other card में उनका mobile number नहीं है वो अपने other card को डाउनलोड नहीं कर सकते हैं उनके बाद सिर्फ दो option है या तो one month बाद speed post द्वारा other card उनके घर पे पहुंच जाएगा दूसरा है कि वो other card पे जाएं और अपने fingerprint से अपने other card को डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आयों तो लाइक कीजिए अगर आपको पसंद नहीं आया तो अन्लाइक कीजिए यह वीडियो आपको कैसा लगा comment box में comment करके बताईए और इस वीडियो को share कीजिए और आप हमें चैल को सब्सक्राइब कीजिए मिलते आप से नहीं इस वीडियो में धन्यवाद